नमस्कार आप देख रहे हैं डिज्याना नियूज मैं शेकर उपल आपका स्वाज़त करता हूँ आईए रुख करते हैं आज दिन भर की प्रमुख खबरों की तरफ चेती सांसा जोती राये सिंधिया एवं सिंधवाडा सांसा कमलनात गुना पहुंचे कंग्रेसी विधायक स्वरगे महें सिंग कालुखिडा को शद्दान जली सबा देने के लिए पहुंचे वहीं एरपोर्ट पर मीडिया को संबोजिद करते हुए कमलनात ने इशारा कर दिया कि सिंधिया को प्रोजेक करने पर उनको कोई भी दिक्कत नहीं है बल्कि उन्होंने सहमती भी दर्ज कराई कि अकर सिंधिया को मुख्यमंत्री के लिए प्रोजेक्त किया जाता है तो उसकी पूरी सहमती कमलनात की तरफ से है साथी कमलनात ने ये भी बोला कि आजकर जनजन का एक ही नारा है हमारी भूल कमल का फूल कमलनात ने ये भी इशारा किया कि आला कमान जो भी निर्देश देंगे उसके लिए सभी सहमती दर्श करा देंगे हालाकि उन्होंने CM प्रोजेक्ट के लिए सिंधिया को पूरे तरह से सहमती प्रदान करी साधारण है पर बहुत समझधार है बारतिय जंता पार्टी की कलाकारी की राजनी थी इनकी गुम्रा की राजनी थी इनकी दिहान मोरने की राजनी थी से आज पूरा मद्य प्रदेश परीचित है और गुना और चिंदबारा तो छोड़िये मद्य प्रदेश का एक एक जिला और हर चेत, आज जो पीड़े थे, हमारा वेपारी होए, हमारा किसान होए, हमारा नौजवान होए, हमारा करमचारी होए, और आप जैसे पत्रकार, आज जो पीड़ा है, ये पीड़ा उबर के आ रही है, ये पीड़ा आम जंता की आवाज उठने लेगे, ये शरम की बात है, कि विष्ष के इत्यास में, मद्यप्रदेश के इत्यास में नहीं, केवल देश के इत्यास में नहीं, पर विष्ष के इत्यास में दित्ती आत्मा मत्य हुई मद्यप्रदेश में, ये एक रिकार्ट बना थे. सब काम में जुटे हैं एक पत की गोष्णाव से कोई ऐसा अंतर नहीं पढ़ना हम सब काम में जुटे हैं सब्सक्राइब काम में जुटे हैं तब सिंधिया ने उन्हें गले लगकर अभिवादन दिया कि इस बार किसी भी नेता की मुख्यमंत्री बनने की कोई सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें देखें कॉंग्रिस पार्टी की एक ही प्रात्मिक्ता है और वो है कि जन कल्यान और जन सोच की नीती की आधात पर राहुल जी और सौनिया जी की निक्वित्त में मद्यपदेश में हम लोग शासन स्थाफित करें चाहे दिगवजे सिंग जी हूँ चाहे कमलाज जी हूँ चाहे मैं हूँ चाहे अजय सिंग जी हूँ चाहे अरुन यादव जी हूँ चाहे बूरिया जी हूँ पचोरी जी हूँ हमारी स्वैम की आशा अभी लाशा नहीं है एक आशा अभी लाशा है कि जन्ता की जो सोच, विचारधारा, विकास, प्रगती की सोच एक नए कल्यान की सोच, वो हम मद्य पदेश में स्थाफित कर पाएं और उस मुद्दे को सामने रखते हुए चाहे कमलाज जी हूँ, चाहे मैं हूँ, चाहे राजसाब दिवजा सिंग जी हूँ चाहे सभी नेता हूँ जिनका नाम मैंने लिया है, हम सब एक मत की हैं शीष नेतित्व जो भी निर्नेले चाहे वर्तमान अध्यक्ष के नाम पे, कमलनाजी के नाम पे, किसी भी के नाम पे हम लोग सब एक हैं और मद्यप्रदेश में कॉंग्रिस की सरकार स्तापित हो ताकि जनता का कल्यान हो जाए और जो एक भृषटचार व्यापक सरकार है एक विकास्षील नहीं लेकिंग एक विनास्षील सरकार है उसका समापन हो, बदलाव हो और एक नई कल्यान काड़ी सरकार मद्यप्रदेश में स्तापित हो गमलाजी ने कहा कि चाहे कमलाजी और हमारे बीच में जैसे उन्होंने स्वेम कहा एक पारिवारी गरिश्टा है, चाहे कमलाजी की नेत्वत में अगर उनको कमान सोपी जाए, हम सब को बड़ी खुशी होगी. हम सब जैसे मैंने कहा एक हैं हमकी केवल यह चाहते हैं कि कॉंग्रस की सरकार बने ताकि जनता के विश्वास के आधार पर कॉंग्रस आगे बढ़ पाए और जनता की सोच, विचारधारा, मनोकामना को हम लोग पूरा कर पाए देखिए यह निर्नाय हाई कमान लेगा इस पर कोई एक व्यक्ती टिपनी करे यह मैं मानता हूँ बुचित नहीं है जो चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है अब इसमें निर्नाय हाई कमान लेगी पर यह मैं जरूर मानता हूँ कि आज समय की पुकार है कि हम लोगों को एक साथ होकर मध्यपदेश में भीजेपी की सरकार का पूरा बदलाव हमें लाना होगा और जन कल्यान के आधार पर हमें आगी चलना होगा राजनीती में इच्छा के आधार पर व्यक्ति किसी भी दल के साथ रहता है अब वह स्वय इच्छा के आधार पर कोई व्यक्ति अपने भाव को बदल कर कहीं और जाना पड़ चाता है तो उसको जकड के तो आप नहीं रख सकते प्रजात अंत्र का यही सबसे मजबूत स्थम है अब वह किस कारण वह व्यक्ति जा रहा हो उस पर हम लोग व्यक्ति विशेश पर हम लोग विशेशन कर सकते हैं लेकिन सामान्य तोर पर राजनीती में यह पहली बार नहीं हुआ है कई लोग एक दल को छोड़के दूसरे दल में चले गएं कई साल बाद दूसरे दल को यह वापस किसी दल में आ चुके हैं तो यह कोई नहीं बात नहीं है दरनाता थाना चेत के महुगळात ग्राम में आज एक दिल देहरा देने वाली घटना सामने आई यहां महुगळा रेल विब अंडरबिश्व में पानी भरा हुआ था इस पानी में पुलिस को मिली एक तेरती हुई लाश जिसके बाद संबंदित थाने के पुलिस मोगे पर पहुंची उन्होंने बहां सर महीला के शब को बना मत किया लगभग देड़ साल का बच्चा भी साथ में ही था पुलिस के अनुसार महीला के शहीर पर कुछ छोटों के निशान भी हैं वहीं उसे रसी से बांद कर पानी में फेका भी गया था पर यह समझ से पढ़ है कि बच्च मौत की घात क्यूं उतारा गया हाला कि पुलिस ने मत कायम कर माला दर्च कर लिया है कि अग्या पास फाटक के नीचे फानी बढ़ा हुआ है उसमें डेड बोडी की सुचना मिली इस पर से आया तो बड़ी को निकल वाया तो उसमें एक बच्चे की बड़ी भी साथ में निकल लिए प्रेरकों की सेवा समाप्ति के आदेश के बाद आज प्रेरकों का एक पृतिने दी मंडल जिला कलेक्टर से मिला यहां उन्होंने जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम है ग्यापन भी सोपा एवं उनके साथ किये जा रहा है इस तरीके के वेवहर के सम्मन में कई बाते उन्होंने मुख्यमंत्री के समक्ष ग्यापन के माध्यम से रखी साथ ही उन्होंने बताए कि वैय लगतार सत्तादारी धल के नेताऊं से इस सम्वन में एपन देते आए हैं, एवं सभी नेता उन्हें यही आसवाशन देते आए हैं कि उनके साथ कुछ गलप नहीं होगा। परवयाज सकते में आ गए जब उन्हें इस आदेश की जानकारी मिली कि उनकी सेवा समाप्त कर दी गई है। कि हमारी सेवा पुना हमारे जो काम है वो हमें दीया जाए हमारा मांदे बेतर मान में बढ़ाया जाए हमें सम्मिता सक्षक बर्गतीन का दर्जा दिया जाए और इससे पहले हम कई वार गयापन दे चुके हैं कलेक्टव महदय को भी बीजेपी की बरश्ट नेताओं जैसे की स्री नरहेंदर सिंह तोवर्जी और जैवान सिंघ वियाजी और सीं माषद HEKUD जो приб sniper में आये थे उनको भी हमने गयापन दिया और सीएम जी तो शुकुरा दूारा कि आपका मुझे वगाथा ध्यान है आप चंता ना करहें सब्स्वेइं नहीं बोलको नहीं हुद्वा था अंसन पे भी बैठेंगे और सबसे बड़ा विरोध तो हमारा ये रहेगा कि बीजेपी सरकार अगर ऐसा कर रही है तो ये बहुत अन्याय पूर्ण रहेगा जैसे कि अभी हमारी विदेश मंत्री स्रीमती सुस्मा स्वराज जी ने सन्युक्त राष्ट संग की मीटिंग में ब जिन पर वो बड़े गर्ब से सीना ठोक कर कहती है बीजेपी सरकार की जन्दन योईना, साक्षार वारत योईना और स्वक्षिता योईना आधी हम कर रहे हैं बीजेपी सरकार में उसमें सबसे बड़ी भूमी का हमारी अप्रेरा कौंग नमान संभाग इस तरी एक करीड़ा प्रतियोगिता का आयोजन आज से स्थानी संजे स्टेडियम में किया जा रहा है जिला शिक्षा अदिकारी के मार्दर्शन में होने जा रही इस प्रतियोगिता लगबक आठ जिलो की टी में हिस्सा लेने वाली थी जिन में से दो जिलो की टी लेकिन टीम में कम होने के इस्तिती में यह समय से पहले भी खत्म हो सकती है हाँ हाँ बोलो संजे इस्टरियम में देबलो अरे जी एक सोड़ ले ने आदा मैच का आओ बस एक मट में आ रहा हूँ एक मट में आ रहा हूँ संभाग इस तरही है कीड़ा प्रितियोक्ता नेटवाल का आईवजण को बना में किया जा रहा है इसमें जिला सिक्चादीकारी के मार्दातन में आईवजण किया जा रहा है इसमें छे जिले सम्मलित हुए है भिंड मुरेना ग्वालियर शूपरी गुना अशोग नगर प्रितियोक्ता 27 से 29 आयो जानेश का टीमें कमाई है तो ये आयोन पहले भी ज़़ा है अखिल भारतिय विद्यारती परिशद ने फूंका डी यू विश्व विद्यालाय के प्रोफेसर का पुतला वर्तलभे की विगर्दिनों डी यू विश्व विद्यालाय के प्रोफेसर का एक बयान आया था जिसमें उन्होंने माद दुरगा के उपर आपती जनेक्टिव पढ़ी की थी इसी से गुस्सा आए छात्र संगठन अखिल वारती विद्यारती परिशत ने आज शास्के सनात को तर महा विद्याला गुना के सामने प्रोफेसर का पुतलफ हुगा साथ ही उन्होंने यहां पर प्रोफेसर के खिलाफ नारे बाजी भी की विद्याले के अंदर एक केदार कुमार मंडल नाम का नमक अराम एक प्रोफेसर है जिसने मात दुर्गा के बारे में अबद्र टिपणी करी है इतनी अबद्र टिपणी के जो सहामुई की रूप से खाईवी नहीं सकती एसे नमक अराम और अरामी लोग जो हमारे देश के अंदर हमारा ही खाके इस तरीके से धर्म का पमान कर रहे हैं इनका हम लोग आज यहाबाद बिरोफ करते हैं और हमने इसका यहाबर आज पुदला देन करा है और समाज के सामने हम लोग के कहना चाहते हैं कि इस तरह की दुबारा अगर कोई घटना होई तो किसी भी तरीके से लोगों को बक्षा नहीं जाएगा और हर तरीके की शातिन लोगों को पहुचाने के लिए राष्ट वाजी पिछार दारक लोग सामरते शात्र संगर्धन ओल इंडिया डियसो के कारेकरताओने आज शास्की असनात को तर महाविद्यालाएक के प्राचार को एक ग्यापन पत्र सोपा साथ ही उनों इस ग्यापन पत्र के माध्याम से विगत दिनों बनाराच हिंदू उनिवर्सिटी में शात्राओं पर हुए लाटी चार्ज के मामले में जिन शात्राओं पर मामले दर्ज किये गए हैं उनके मामले वापस लेने की बात कही है साथी छात्र छात्राओं की सुरक्षा को यहाँ पर सुनिश्यत करने की मांग भी डीयेसो के कारिव करताओं ने की एवं अंत में उनकी एक मांग और इस ग्यापन के माद्याम से ये रही कि भी अच्छीव के वाइस चांसलर को उनके पत से हटाया जाए एवं उन पर कारिवाहि की जाए जाए जो बिए चुब बनारा सुन्दी उनिवर्सिटी में गल्स पर छेड़ खानी हुई है उस पर चात्राओं को जो मुकदमा दर्ज हुआ है उसको बावस लिया जाए दूसरा चात्रों की सुरक्षागू सुनिश्चित किया जाए और वहां की जो कुलपती हैं उनको बरखाती है सब्सक्षाग चात्रों को बावस-ब्रासिट किया जा रहा है साथ ही शाम होते ही शहर के विभिन पान डालों में मातरानी के दर्शन करने के लिए भी बड़े संक्या में शरत दालों पहुच रहे हैं आईए नज़र डालते हैं गरबाय वं मातरानी के मनमुह अकपान डालों के कुछ जल्कियों पर फ्रोया को ब्हासरो करेंग बिल्रेश कro स्याओक से उन IPA तरयर हैं तरयर आईए, खगता है इन ही भल्कियों थाते हैं तरयर आ स्थैंस, दोगद स्वान स्वाइख अजयंूजरanda के व्यूँर्ण के का अग philosophि है गया गो Oke कि आईए अनardon, आमके का व्यों और आवारी आवो वलिके परांपता ब्रमाजी के हनी से टोनके भर्दाइंक रगलाम किया नुत भरां का उप्यो अच्वा प्रेयोक किसी के ठाउ जो आग्याने वन जाए बरत लकन से भाई को में जो आग्याने वन जो आग्याने वर्ष के उपलक्ष में भाजपा जनोने सावत पर बेठे आवारा पश्यों के सिंगों पर अंधेरे में चमकने वाली स्ट्रिप्स चिपकाये हैं यह कारे भाजपा जनों द्वारा जानवरों को दुरगट नगरस्थ होने से रोकने के लिए किया गया है अकसर रात में सर्गों पर आए दिन वाहन जानवरों से टकरा जाते हैं जो दुरगटना का कारण बनते हैं इसी को ध्यान में रखते हुए आज भाजपा जिला अपाध्यक्ष अरोन चतरुवेदी विश्वनात सिंग और चुन्ना सिकरवार भाजपा जिला सोशल मीडिया प्रबारी विकास जेन नकराली साहित बड़ी संक्या में इस कारिक्रम में भाजपा जनों ने हिस्सा लिया हिंदु जागरल मंच के तत्वावधान में आज माता बीस भुझी के लिए एक विशाल चुन्री यात्रा कायोजन किया गया यह चुन्री यात्रा केंट इस्तित पंचमोगी हनुमान मंदर से प्रारम हुई जो बड़े ही दूमधाम के साथ माता बीस भुझी के मंदर पहुची चुन्री यात्रा में सवासो मीटर की एक लंबी चुन्री माता बीस भुझी को चड़ाई गई इस मौके पर सेकलो की संख्या में वहिंदू जागरमंच के कार्री करता चुन्री यात्रा में उपस्तित लहे यह अपनी पंचमोगी से आईए और बीस भुझी जाएगी तबासो मीटर इक लिसमें करीवन करीवन साथ तीन सो चार सो लोग सामें आरोन नगर में विशाल चुन्री यात्रा का आयोजन किया गया जिसमें सेकलो की संख्या में श्रद्दालु ने भाग दिया वहीं एक श्रद्दालु द्वारा बताया गया कि 1111 मीटर की चुन्री बजरंगर इस्तित मा बीस भुझी देवी पर चड़ाई जाएगी चिय वहीं एफिया ओralो ये गजिसमें सब्सταव सब्सक्राशब की सुन्री बास बास पकभ़ाई, चुन समातल िारो कैंते हैं जाएगी गपका सुन्री का इससे कि भी जुर ई। चुझी झांसाथ झांसाथ जुर चूरो cheesy lí आरों से हमारे सही होगी चंद्रेश रगवंसी की रिपोर्ट रागोकर तेहसिर के सेमरा गाव में प्राक्ट में कि स्कूल के पास एक हिरन का मिरत बच्चा पाया गया प्रात जानकारी के अनुसार हिरन के बच्चे का पीज़ा कुछ कुछ गुट्थे कर रहे थे कि अचाने खिरन का बच्चा भागता हुआ, स्कूल के गेट से टकरा गया, एवं उसी में फस गया, जिसके कारान उसकी मोके पर ही मिरत्य हो गई जिसके बाद गाववालों ने वन्विबाद की टीम को इसकी सूचना दी, एवं वन्विबाद की टीम नमोके पर पहुँच कर मिरत्य हिरन के बच्चे को अपने कबजे में ले लिया राखोकल से हमारे सही होगी कमलेश स्थैनी की रिपोर्ट आज राखोकल के मैंचोरा है पर सुबह 9 बजे 22 बुजी के लिए 100 मीटर की चुनरी आतरा निकाली गई इस चुनरी आतरा में बड़ी संख्या मेश्रत धालू उपस्थित रहे अरे रे रे सुन में लिया जो गोरा में तो हो जाएगी हम से खपावो दीरे का हो चला चिलम भरो पंगिया भी जो पे संगा दो तुम इतने मैं फरता चिलम से दम भूती चकर खाती बोला एतलियार बाबा बोला उसने पटक मारा धोना हो लिए रागोगर से कम ले सेनी की रिपोर्ट डीजी आना नीज में आज बच इतना ही कल फिर आजिर होंगे तब तक दीजिए अजाज़त नमस्कार इतना है क्या है रागोगर से से स्वाज़त फिर फज़त वाम पिर्ट कर दो कोई तो अ जैजिए पूम लेड़स है जा आना है कि अरिए स्वागर से पाम से लिए जाज़त ए्रम झाल झाल